चलिए आज नया चैप्टर देखेंगे, DICE पासा। बचपन में खेले हो तीरी पासा है, लेकिन वो वाला नहीं है। गुल खेले हो गुल, गुल वाला कोई बैठा है यहाँ पे? <laughs> ठीक ठीक, सभी जुआड़ी भाई बैठे हैं यहाँ पे। चलो चलो पासा की बात करते हैं और एकदम इजी है, पंद्रह बीस मिनट में टॉपिक समाप्त हो जाएगा। इधर ध्यान दो, तीन ही पैटर्न के क्वेश्चन इसमें बनते हैं। DICE में अगर पूछा जाए पासे में कितने फलक होते हैं, कितने फेस होते हैं, तो छह। लेकिन ध्यान रखना, जब टू डी फिगर में इसको रिप्रेजेंट किया जाता है तो तीन ही फेस दिखता है, तीन फेस पीछे छुपा होता है, रहता तो छह है। जैसे मान के चलो एक नंबर है एक दो तीन, इसके पीछे चार पाँच छह है, ये जो है छुपा हुआ है। यहीं से क्वेश्चन का आधार बनता है। आपको दो से तीन DICE दे दे, चार DICE दे दे, पांच DICE दे दे, VYAPAM में चार पांच सौ भर देता है, है ना। तो कोई भी दो DICE दे के पूछेगा कि एक के अपोजिट नंबर क्या है, दो के अपोजिट नंबर क्या है, तीन के अपोजिट नंबर क्या है, इस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। ठीक, तो ऐसे टोटल तीन पैटर्न बनेंगे और तीनों पैटर्न को मैं बताता हूं, आप उसके बाद आराम से बना पाओगे। ठीक है, तो चलो पहले लिखना पैटर्न वन। पहला pattern, when one number is common, जब एक संख्या समान हो, जब एक ही संख्या क्या हो, समान हो, तो clockwise oblique anti clockwise, बस इतना लिखो। फिर क्या है इसका मतलब बताता हूं। When one number is common, जब एक ही संख्या समान हो तो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, बस इतना लिखो। चलिए अब इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं, उदाहरण देखते हैं। ये दो DICE आपको दिया हुआ है, ये दो DICE दिया हुआ है, ठीक। दो DICE में यहां पे एक नंबर है एक, ये दो और ये तीन, ये एक, चार और पांच। और पूछ रहा है, कोई भी क्वेश्चन पूछ देगा, एक के विपरीत फलक पर क्या संख्या है, एक के विपरीत कौन सी संख्या है, दो के विपरीत कौन सी संख्या है, तीन के, चार के, पांच के, छह के, कोई भी आपको दे सकता है। अब हम फिलहाल सभी निकालेंगे।
सभी निकालेंगे, जो एक पूछेगा उसका जवाब दे देंगे। तो इस केस में देखो एक दो तीन और एक चार पाँच में यहाँ पे दोनों DICE में कितनी संख्या समान है? एक संख्या समान और वो भी एक ही है, है ना, एक वाली। तो क्या करना, बस जो समान समान संख्या है उसको आपको लिखना है, एक और एक लिखे। इसमें देखो एक के बाद या तो क्लॉकवाइज बढ़ जाओ या एंटी क्लॉकवाइज बढ़ जाओ, दोनों में से कोई भी एक। हम हमेशा ऐसे क्लॉकवाइज बढ़ेंगे घड़ी की दिशा में। एक के बाद क्या आता है, दो आ रहा है, उसके बाद क्या आ रहा है, तीन। तो इसको एज it is लिखना है, इसको छोड़ दो, दो तीन। यहाँ पे एक के बाद क्या आ रहा है, यहाँ उसके बाद क्या आ रहा है, पांच आ रहा है। तो दो के अपोजिट क्या मिल गया हमको, दो के अपोजिट चार मिल गया, तीन के अपोजिट पांच मिल गया। अब एक और कौन सी संख्या बची, एक के अपोजिट क्या, कौन सी संख्या बच रही बताओ, एक दो तीन चार पाँच और क्या बता छः। तो एक के अपोजिट छः होगा, एक के अपोजिट एक मत लिख देना, ठीक है। तो क्या किया मैं, कुछ नहीं, बस क्लॉकवाइज बढ़ा लो या एंटी क्लॉकवाइज बढ़ा लो, दोनों में कोई भी चल जाएगा। एक के बाद क्या आ रहा है, दो, उसके बाद आ रहा है तीन, तो क्लॉकवाइज ऐसे बढ़े। इसमें फिर एक के बाद कितना आ रहा है, चार, फिर आ रहा है पाँच, ठीक है। तो ये दो के अपोजिट चार, तीन के अपोजिट पाँच, और जो बच गया वो नंबर आपस में अपोजिट हो जाएंगे, एक और छः। इसमें किसी कोई तकलीफ हो तो बताएंगे। छः बच गया ना, छः ही संख्या होता है एक से छः, छः फलक है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः ही नंबर होंगे आपके पास, ठीक। चलो ये सवाल पूछे तो एक और चीज़ ध्यान रख लेना, छह फलक है तो छह ही चीज़ हो सकता है, छह ही आइटम हो सकता है। कभी संख्या ना दे कि बिंदु दे दिया, एक दो तीन चार पाँच ऐसे बिंदु बना के दे दिया तो भी वही लूडो वाले नंबर थोड़ी लिखा होता है, उसमें तो बिंदु लिखे रहता है, बिंदु छपे रहता है। कभी कभार वो ना दे के रेड ग्रीन ब्लू ये सब दे देगा, छह अलग अलग कलर का नाम लिख देगा रेड ग्रीन ब्लू। कभी साइन दे देगा गोला ट्रायंगल इंटू, ऐसे छह अलग अलग साइन दे देगा, कुछ भी यूज कर सकते हैं टर्म्स, ठीक। अब एक उदाहरण मैं और दे रहा हूँ, <clears throat> एक और एग्जांपल दे रहा हूँ, आप लोग इसका जवाब देंगे। दो चार छः, तीनों संख्या का अपोजिट निकाल लेना आप, दो पाँच तीन, बताइए तीनों संख्या के अपोजिट क्या गया है? ठीक, ओके। जिनसे बन गया उधर वाले भी बनाएंगे। अब फिलहाल यहाँ पे देखो, यहाँ पे दो चार छः और दो पाँच तीन में एक ही नंबर कॉमन है क्या, दो।
कौन सा दो, दो के बाद क्लॉकवाइज बढ़े चार और ये छः, यहाँ पे दो आगे बढ़े क्या पाँच और तीन, ठीक पाँच और तीन, तो चार के अपोजिट क्या हो गया पाँच और छः के अपोजिट क्या हो गया तीन, और जो बच गई संख्या दो उसके अपोजिट कौन सा नंबर बच रहा है एक, तो दो के अपोजिट क्या हो जाएगा एक। इतनी सी बात समझ आई, ठीक है। वो वाला ट्राई करेंगे क्या एक बार, ठीक। कुछ लोग यहाँ पे गलती करेंगे, देखो दोनों में समान संख्या क्या है छः, तो छः छः के बाद दो और ये चार। अब ये मत कर देना एक छः तीन, ये करने गलती मत करो। कॉमन जहां से है ना वहां से क्लॉकवाइज आपको घुमाना है, ये सब में कॉमन। अब यहाँ पे सेम फलक पे रखा था तो इसलिए आपको कंफ्यूजन नहीं हो रहा था, बट यहाँ पे अलग अलग फेस पे छः इधर है और छः यहाँ पे है, तो आपको ध्यान ये रखना है जो कॉमन नंबर है ना वहीं से क्लॉकवाइज चलाना है। तो यहाँ पे छः था, छः के बाद दो, दो के बाद चार, यहाँ पे छः इस पोजीशन में है, इसके बाद क्लॉकवाइज बढ़ोगे तो क्या आएगा, छः के बाद तीन आएगा, उसके बाद एक आएगा। तो दो के अपोजिट तीन है, चार के अपोजिट एक है, तो छः के अपोजिट क्या हो जाएगा पाँच, छः के अपोजिट पाँच। इसमें किसी कोई समस्या? पक्का? ठीक। ये तो था पहला पैटर्न, जब एक संख्या समान दी गई हो, ठीक है। अब देखेंगे जब दो संख्या समान दी गई हो, when two number is common, two numbers are common, जब दो संख्या समान हो तो दोनों समान संख्या को काट देना, फिर बचे हुए संख्या अपोजिट होंगे। बोले सर ये क्या लिख दिए, समझाता हूं।
लिखे इतना। अब देखो दूसरा पैटर्न हम क्या देख रहे हैं, जब दो संख्या समान हो, इससे पहले दो DICE में एक ही संख्या समान थी, उसका बनाने का तरीका अलग था, उसका आंसर निकालने का तरीका अलग। यहाँ पे दो संख्याएं समान हो गई है, कौन कौन सी दो संख्या समान दिख रही है, एक चार एक चार। ऐसे में आंसर आपका कैसे निकलेगा, दोनों समान संख्या को काटना है, मतलब एक और चार काट दोगे तो क्या क्या बचेगा मेरे पास, छह और तीन। तो छह के अपोजिट क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा। छह के अपोजिट क्या आ जाएगा, तीन आ जाएगा। सर बाकी का अपोजिट और क्या क्या संख्या बच जा रही है, एक बच रहा है और चार बच रहा है, और कौन कौन सी संख्या छूट गई बताओ, दो और पांच, तो एक के अपोजिट दो भी हो सकता है और पांच भी हो सकता है, चार के अपोजिट भी दो हो सकता है, पांच हो सकता है, आप श्योर नहीं हो सकते। श्योर होने के लिए दो तीन और DICE दिया रहेगा तब आप बता पाओगे, नहीं तो नहीं। तो जब भी दो समान संख्या वाला कंसेप्ट देता है तो फिर इसी का अपोजिट पूछेगा, छह का अपोजिट तीन। और अगर एक या चार का पूछा तो दोनों ऑप्शन रहता है, दो पाँच, दो या पाँच, नन ऑफ the above. तो आप दो या पाँच ये आंसर लोगे, ठीक है। तो एक का अपोजिट दो या पाँच, चार का अपोजिट दो या पाँच, उसकी पुष्टि करने के लिए कोई और हमारे पास स्रोत नहीं है। समझ आई बात? ठीक, समझ आई तो इस क्वेश्चन को बनाएंगे। बढ़िया, ठीक ठीक। अब देखो सही बोल रहे हो, पाँच दो एक पाँच चार दो, यहाँ पे दो संख्या समान है, दो संख्या समान है, पांच और दो, पांच और दो, तो ऐसे में पांच और दो काट के जो बच रहा है क्या बच रहा है, एक और चार, तो एक के अपोजिट आ जाएगा चार। फिर जो पांच और दो आ रहे हैं तो और कितने नंबर बन गए, एक दो चार, तीन बज गया, छह बज गया, तो पांच के अपोजिट तीन भी हो सकता है, छह भी हो सकता है, दो के अपोजिट तीन भी हो सकता है, छह भी हो सकता है। ये दूसरा पैटर्न था, दूसरे पैटर्न में कोई दिक्कत? अब तीसरा पैटर्न में थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। यहाँ तक किसी कोई समस्या तो बता सकते हो, ठीक। चलो अब देखो पहला पैटर्न क्या था, जब एक संख्या समान हो, दूसरा पैटर्न जब दो संख्या समान, तीसरा पैटर्न जब तीन संख्या, तीन संख्या समान दे देगा फिर क्वेश्चन का पूछेगा, कैसी बातें करते हो। तीसरा पैटर्न है, लास्ट वाले को और बताओ। ठीक, पाँच दो एक पाँच चार दो, ये पैटर्न क्या देख रहे हैं? जब दो संख्या समान हो, ये दो संख्या इसमें कौन कौन सी समान दिख रही है? पांच और दो। तो आंसर क्या लिखा है? दोनों समान संख्या को काटना मतलब हटा देना, उसके बाद जो बची संख्या है वो अपोजिट होंगी। पांच और दो के हटाने के बाद कौन कौन सी संख्या बच रही है? एक और चार, तो एक और चार अपोजिट में हो गए आपस में। फिर उसके अलावा बाकी अपोजिट संख्या भी हम निकाल लेते हैं, पांच और दो, पांच और दो ही बच रहे हैं सामने फलक में, तो पांच और दो ही दिख रहे हैं। पांच और दो के अपोजिट क्या क्या हो सकते हैं, कौन कौन से नंबर छूट रहे हैं? छह ही तो नंबर होते हैं। तीन और छह छूट रहे हैं तो तीन और छह दोनों हो सकता है, दो के अपोजिट भी तीन और छह दोनों हो सकता है। ठीक है, तो अगर ये क्वेश्चन देके आपसे पूछे कि पांच के विपरीत फलक पर कौन सी संख्या होगी, पांच के विपरीत, तो चार ऑप्शन देंगे ना, ए बी सी और डी। एक दे दिया रहेगा तीन, एक दे रहेगा छह, तीसरा रहेगा तीन और सिक्स, मतलब तीन या छह, और चौथा नन ऑफ the above. तो आंसर क्या लोगे? सी लोगे। अब तीन यहाँ पे दिए रहेगा, छह के जगह चार दे देता, यहाँ कोई और दे देता दो, यहाँ कोई संख्या दे देती एक। अब क्या बताते? तीन बताते, ऑप्शन के हिसाब से सेलेक्ट करते, तीन या छह दोनों हो सकता है। अब ऑप्शन में तीन ही ऑप्शन दिख रहा है तो तीन लेते। तीसरा पैटर्न लिखेंगे जब कोई संख्या समान ना हो, pattern three, when no number is common, when no number is common, जब कोई भी संख्या समान ना हो। अब यहां पे कंसेप्ट आता है स्टैंडर्ड DICE और नॉन स्टैंडर्ड DICE का, इसको मुझे समझाना है आपको। <clears throat> ठीक है, तो जब कोई भी संख्या समान नहीं हो तब हम लोग ये देखते हैं कि वो DICE स्टैंडर्ड है कि नॉन स्टैंडर्ड है। अब उसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, तो समझना स्टैंडर्ड और नॉन स्टैंडर्ड क्या होता है। तो DICE दो प्रकार के होते हैं, पासा दो प्रकार का होता है, स्टैंडर्ड DICE मानक पासा, और नॉन स्टैंडर्ड DICE साधारण पासा। साधारण पासा का उदाहरण है लूडो, साधारण बोलता हूँ, मानक पासा का उदाहरण है लूडो।
तो साधारण पासा का डेफिनेशन क्या है ये मैं बताता हूं। हमेशा देखो उसमें एक के अपोजिट छः रहेगा, दो के अपोजिट पांच रहेगा, तीन के अपोजिट चार रहेगा। जैसे कि लूडो में होता है, अगर लूडो खेलोगे देखोगे एक के अपोजिट हमेशा छः रहता है। मैं खेलना छोड़ दिया हूँ तो नहीं है मेरे पास, नहीं तो लूडो में दिखाता है एक के अपोजिट छः, दो के अपोजिट पाँच और तीन के अपोजिट चार, हमेशा यही रहेगा। अपोजिट एक के अपोजिट छः, दो के अपोजिट पाँच, तीन के अपोजिट चार। तो कैसे मालूम चलेगा कि वो DICE स्टैंडर्ड है कि नॉन स्टैंडर्ड है, मानक है कि साधारण है? तो ध्यान रखना इसके अपोजिट अपोजिट संख्या एक और छह हमेशा रहेगा, दो और पांच रहेगा, तीन के अपोजिट हमेशा क्या रहेगा चार, या चार के अपोजिट तीन। तो पहला पॉइंट यहां पे लिखेंगे अपोजिट साइड, मतलब विपरीत विपरीत फलक, अपोजिट साइड अपोजिट फेसेस का सम का योग हमेशा क्या होगा, सात होगा। अपोजिट साइड का सम सात होगा। और ठीक इसके विपरीत मैं ये बोल सकता हूं सेम साइड का, सेम साइड मतलब जो आजू आजू बाजू दिख रहे होंगे, सेम साइड का सम सात नहीं होना चाहिए, सात नहीं होना चाहिए। अब इसको एक्सप्लेन करने के लिए थोड़ा समय लगेगा, पहले इतना लिखेंगे आप। अपोजिट साइड का सम सात और सेम साइड का सम सात नहीं होना चाहिए, नॉट इक्वल टू सेवन, ये लिखना। ठीक है, लिखिए। अब चलो इसको समझाता हूं मैं आपको। मान के चलो आपको दो DICE दे दिया, एक में संख्या है एक दो तीन और एक में संख्या है चार पाँच छः। दो पैटर्न अभी तक मैंने आपको बताया, जब एक संख्या समान हो यहाँ तो एक एक भी संख्या समान नहीं। दूसरा पैटर्न बताया था जब दो संख्या समान हो वो भी नहीं है। तीसरा पैटर्न बताया अभी जब कोई संख्या समान ना हो, एक भी संख्या समान नहीं दिख रहा है, तब हमारे पास ऑप्शन बचता है स्टैंडर्ड और नॉन स्टैंडर्ड DICE से कंपेयर करने का। अभी हम लोग देखें स्टैंडर्ड DICE वो जिसके अपोजिट संख्या अपोजिट संख्या एक के अपोजिट छः, दो के अपोजिट पाँच, तीन के अपोजिट चार। मतलब ये देखो अगर एक के अपोजिट छः रहेगा यानी कि एक प्लस छः अपोजिट संख्या है, एक प्लस छः क्या हो जाएगा सात, दो के अपोजिट पांच रहेगा मतलब दो प्लस पाँच सात, तीन के अपोजिट चार रहेगा यानी कि तीन प्लस चार सात। तो मैं ये बोल सकता हूँ कि देखो अगर एक के अपोजिट छः होगा तो यहाँ सामने तो दिखेगा नहीं मेरे को, एक के साथ में कहीं दिखेगा क्या? इसके जस्ट अपोजिट वाली तीनों के अपोजिट वाली फलक हमको नहीं दिखती है। तो अगर ये पीछे मतलब सामने नहीं होगा और सामने तो पीछे नहीं होगा।
नहीं समझे? ठीक, समझाता हूँ। मान के चलो आप ये दो खोली में घुसे हुए, दो ठोक रूम है, और कंपलसरी आप दो में से किसी एक में पाओगे। मैं आया यहाँ घुसा, देखे आप यहाँ पे नहीं हो, इसका क्या मतलब कि यहाँ हो, और यहाँ मैं खोजा और आप मिल गए, मतलब यहाँ पे नहीं हो। ये समझ आता है? एक के अपोजिट छह होगा, तो जब अपोजिट छह होगा तो सामने छह नहीं दिखना चाहिए। एक का अपोजिट छह होगा, ठीक है, तो सामने छह नहीं दिख रहा है। और अगर सामने ही छह दिख गया, ये देखो एक दो और ये छह, अगर ये स्टैंडर्डाइज होता तो एक के अपोजिट छह मिलना चाहिए था मेरे को, एक के अपोजिट छह मिलना चाहिए था, लेकिन छह तो सामने ही दिख गया, तो जब ये सामने दिख गया मतलब पीछे नहीं होगा, तो एक प्लस छह सात आ गया, सेम साइड का सम सात आ गया, मतलब ये स्टैंडर्डाइज है कि नहीं है? नहीं है, सात नहीं होना चाहिए था, ये बोले सेम साइड का सम सात नहीं होना चाहिए। इतनी सी बात समझ आई, ठीक है। <clears throat> सेम साइड का सम सात नहीं होना चाहिए था। अब देखो क्वेश्चन में जब ये DICE दे रहेगा वो स्टैंडर्ड है कि नॉन स्टैंडर्ड है, हम कैसे जज करेंगे? सेम साइड को देखते हुए, क्योंकि अपोजिट साइड तो दिखता ही नहीं हमको, अपोजिट साइड दिखता नहीं है, तो इसके बेसिस पे जज नहीं करेंगे हम लोग, किसके बेसिस पे जज करेंगे? सेम साइड के बेसिस पे जज करेंगे। फिलहाल इसको लिखना, और नहीं समझ आएगा तो दो तीन उदाहरण दूंगा तो और समझ आ जाएगा। नॉन स्टैंडर्डाइज साधारण पासा या गैर मानक पासा भी बोलते हैं, इसका कंडीशन क्या होगा? ठीक इसके विपरीत, मतलब अपोजिट साइड का सम नॉट इक्वल टू सेवन, बस वो नॉट इक्वल टू कर लेना, और सेम साइड सेम साइड का सम क्या आ जाएगा? सात आ जाएगा, जस्ट उसके अपोजिट लिख देना है, ठीक है, क्लियर। चलो अब इसका एग्जाम्पल लिखेंगे हम लोग तो समझ आ जाएगा। सबसे पहला एग्जाम्पल तो यही वाला हो जाएगा। चलो पहला एग्जाम्पल, <clears throat> दूसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं। पहला एग्जाम्पल।
अच्छा। ये क्वेश्चन लिखेंगे, एक ही DICE दे दिया बस, दूसरा कंपैरिजन के लिए दिया ही नहीं। चलो ठीक, अब यहाँ पे क्वेश्चन लिखे, क्वेश्चन में एक चार तीन बस यही संख्या दिया है, एक ही DICE दिया है, और उसी के आधार पे आपको बताना है कि एक के विपरीत कौन सी संख्या होगी, पाँच छः दो या पाँच छः दो, कोई सा भी, तीनों में से कोई भी हो सकता है। अब जब कोई भी संख्या समान नहीं हो, यहाँ पे दूसरा DICE दिया ही नहीं है, समान वाली तो बात ही नहीं है, तो आपके पास एक ही आधार बचते हैं उसको जज करने के लिए कि वो DICE स्टैंडर्ड है कि नॉन स्टैंडर्ड है। अब कैसे मालूम चलेगा स्टैंडर्ड है नॉन स्टैंडर्ड है? मैं बोला चार के अपोजिट तीन रहता है, एक के अपोजिट हमेशा स्टैंडर्डाइज में क्या एक के अपोजिट हमेशा छः मिलेगा, दो के अपोजिट पाँच मिलेगा, तीन के अपोजिट चार मिलेगा। तो चार के अपोजिट तीन होना चाहिए था, मतलब ये अपोजिट में था, दिखना नहीं चाहिए था, लेकिन ये तो सामने सामने दिख गया। इसका मतलब ये स्टैंडर्डाइज है कि नहीं है? नहीं है। इतनी बात समझ आती कि इसमें किसी कोई तकलीफ है, ठीक है। मतलब ये क्या है, नॉन स्टैंडर्डाइज या साधारण पासा है, नॉन स्टैंडर्ड DICE, साधारण पासा, ठीक है, साधारण पासा। अब देखो नॉन स्टैंडर्ड DICE साधारण पासा, इसका मतलब है कि इसके पीछे एक के पीछे कुछ भी हो सकता है, जरूरी नहीं छह हो, कुछ भी हो सकता है। क्यों? अगर स्टैंडर्डाइज होता तब मैं बोल सकता था कंपलसरी किसके अपोजिट क्या है, छह है, लेकिन चूंकि ये मानक पासा नहीं है इस कारण छह भी हो सकता है, पांच भी हो सकता है और दो भी हो सकता है। इसका आंसर ये होगा, ठीक है। एक और क्वेश्चन करते हैं स्टैंडर्डाइज वाला, आपको और अच्छे से क्लियर हो जाए। ठीक, लिखे।
एक और क्वेश्चन, यहाँ पे दो DICE दे रहा हूं, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन है और ये चार पाँच छः है। बताएंगे एक के विपरीत, एक के अपोजिट कौन सी संख्या होगी? छः पाँच चार तीन। अब देखो ये DICE, ये मत समझना ना दो अलग अलग DICE दिए हुए हैं, एक ही DICE के दो अलग अलग पहलू दिए रहते हैं, ठीक है, एक ही DICE के दो अलग अलग पहलू हैं, दो अलग अलग DICE नहीं दे देगा, ठीक है। अब यहाँ पे दोनों DICE दे के पूछ रहा है कि एक के विपरीत कौन सी संख्या होगी। अब यहाँ पे सिंगल दिया था, एक के विपरीत कौन सी संख्या होगी, एक ही के विपरीत पूछे थे। यहाँ पे हम बोले कि पाँच भी हो सकता है, छः भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे आंसर एक ही आएगा। कैसे वो बताता हूँ। एक दो तीन छः पाँच चार, तीन पैटर्न हम लोग देखे। तीन पैटर्न में पहला पैटर्न क्या था, जब एक संख्या समान हो उसमें क्या करते थे, क्लॉकवाइज घुमा देते थे, जो भी समान संख्या है क्लॉकवाइज घुमा देते थे। दूसरा पैटर्न क्या देखे, जब दो संख्या समान हो तो जो दो समान हो उसको छोड़ के जो बच रहा है वही अपोजिट संख्या है। तीसरे पैटर्न में क्या देखा हमने, कोई भी संख्या समान हो तो क्या ये तीसरा पैटर्न वाला है। और जब तीसरा पैटर्न आता है तो हम कैसे जज करते हैं, स्टैंडर्डाइज नॉन स्टैंडर्डाइज, मानक पासा है कि साधारण पासा है, इस आधार पे हम जज करते हैं कि नंबर क्या हो सकता है, ठीक है। अब ये दो अलग अलग पहलू दिए हैं, इसी में हमें को जज करना है। अब ये बताओ साधारण और मानक जज करने का क्या तरीका तरीका था। मानक वाला, मानक पासा में सेम साइड का सम सात नहीं आना चाहिए, सात आ गया मतलब वो स्टैंडर्ड नहीं है, ठीक। अब यहां पे एक प्लस दो, सारे कंडीशन देख लेते हैं, एक प्लस दो तीन हो गया, एक प्लस तीन चार हो गया, एक प्लस और क्या बचेगा कुछ, दो प्लस तीन पाँच हो गया, और कुछ कंडीशन बच रहा है, तीन प्लस एक चार हो गया, हो गया, ठीक। ये बताओ किसी में भी सात आ रहा है क्या? कोई भी सात नहीं आ रहा है, is not equal to seven, is not equal to seven. वैसे यहां पे भी करोगे तो भी सात नहीं आएगा, पाँच चार नौ, पाँच छः ग्यारह, छः चार दस, मतलब ये कैसा पासा हो गया, मानक पासा, स्टैंडर्डाइज। और ये मान के चलना पड़ेगा ये स्टैंडर्डाइज है, ठीक है। जब इतना ही आधार दिया हूं आपको स्टैंडर्डाइज, ये कैसा पासा हो गया, मानक पासा। और जब हमारे पास मानक पासा होता है तो हमको मालूम है कि एक के अपोजिट हमेशा क्या मिलेगा आपको, दो के अपोजिट हमेशा क्या मिलेगा, पांच, तीन के अपोजिट क्या मिलेगा हमेशा, चार। ये आपका DICE वाला टॉपिक खत्म।